जय हिंद दोस्तों, welcome to my YouTube channel Arya and Aditya classes. दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम जो है class 6th का geography का chapter number 1 और chapter नंबर 2 इसकी नोट्स के बारे में हम शॉर्ट टाइम में डिस्कशन करेंगे। यदि हमें ज़रूरत होगी, यदि आपकी तरफ से कमेंट्स आएगा कि डिटेल में सर समझाना है, तो मैं उस तरह की कार्रवाई करूंगा। फिलहाल आपके लिए नोट्स जो है इजी वे में और सिंपल लैंग्वेज में आपको मैं प्रोवाइड करा रहा हूँ। चलिए, पहला क्वेश्चन है, देखिए चैप्टर का नाम फर्स्ट है the earth in the solar system. Chapter number 1 है। इसमें पहला क्वेश्चन है how does a planet differ from a star. Planet जो है स्टार से डिफर कैसे हैं, इसका आंसर आप देख सकते हैं। इसको आप नोट डाउन करिए। मैं इसी तरह दिखाता है, इसका आपको दिखाता रहूँगा, आपको नोट कर लेना है। ये राइटिंग आपको समझ में आ रही होगी। जैसे प्लानेट है, स्टार की तरफ लिख लीजिए। प्लानेट क्या होते हैं, don't have their own light and heat, इनकी खुद की लाइट और हीट नहीं होती है। स्टार की दे है have their own light and heat, इनकी खुद की लाइट और हीट होती है। दूसरा number, they are lit by the light of the stars. तो जो प्लानेट होते हैं वो स्टार की लाइट से जो है चमकते हैं। उसके बाद they emits light in the large amount. जो स्टार्स होते हैं ये इमिट मतलब प्रोवाइड कराते हैं या इनसे होती है लाइट बहुत ज़्यादा अमाउंट में। सन भी एक स्टार है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद नेक्स्ट को एग्जाम्पल में तीसरा पॉइंट भी आप बना सकते हैं कि जैसे मर्क्यूरी, अर्थ, ये सब क्या है, प्लानेट है। लेकिन यदि सन और पोलार पोल स्टार की बात करें तो ये एक स्टार है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए, और what is the, हाँ, what is the meant by the solar system. Solar system से आप क्या समझते हैं? The sun, the सन, उसके बाद द सन, एट प्लानेट और satellite and some other celestial bodies are known as asteroids and meteoroids from the solar system, solar system, ठीक है ना। After call it and solar family with sun, with ये सन लिखा हुआ देखिए, यहाँ वी लिखा हुआ है। Call it as a solar, तो एज सन इनका हेड होता है solar system में। इसमें 8 प्लानेट होते हैं, सैटेलाइट्स होते हैं और कुछ सेलेस्टियल बॉडीज़, इनको हम एस्ट्रॉइड बोलते हैं और मेट्रॉइड, इन सबको मिलाकर एक solar system. उसके बाद नेक्स्ट है name all the planet according to their distance from sun. तो अकॉर्डिंग टू डिस्टेंस के अनुसार जो है प्लानेट के नाम लिखना है। तो यहाँ पर लिखा है according to their distance from the sun the 8 planets are the Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus और नेपच्यून है। ये मैं आपको पढ़ता जा रहा हूँ ताकि आपको दिक्कत ना हो इसको पढ़ने में। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए, why is the E A R T H earth called a unique planet. Earth को यूनिक प्लानेट क्यों कहते हैं? The earth is called a unique planet due to the following reason. क्या है? The condition favourable to the life, life के लिए अच्छी कंडीशन है। Neither too hot nor too cold, ना तो ज़्यादा ठंडी है ना ज़्यादा गर्म है। It has a water and air, यहाँ पे पानी और हवा है। The air has a life supporting gases.
अब यहाँ पर जो है लाइफ सपोर्टिंग के लिए गैस जो है ऑक्सीजन जो हमें चाहिए वो भी यहाँ पर आपके अर्थ में मिल जाती है, इसीलिए हम अर्थ को जो है यूनिक प्लानेट कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है why do we see only one side of the moon always. हम जो है मून का सिर्फ एक ही साइड क्यों देख पाते हैं? तो the moon moves around the earth and complete one spin in the same time है 27 days. As a result one can only see one side of the moon, moon always. तो यही वो यह, यह है, इसमें है the moon moves around the earth. Moon जो है सन के चारों चक्कर लगाती है और एक स्पिन कंप्लीट करने में 27 दिन लगाती है। एज अ रिजल्ट इसी कारण से जो है उसका हम एक ही जो है फेस हम देख पाते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं व्हाट इज यूनिवर्स। यूनिवर्स क्या है? Million of the galaxy, G A L A X I S galaxy from the universe, ये जो है यू, ए, क्या यूनिवर्स कहलाता है। What is the universe? Million of the galaxy from the form it universe. तो जो है कई गैलेक्सी मिलके जो है यूनिवर्स बनाते हैं और मिलियन ऑफ गैलेक्सीज जो है ये, हाँ वही है व्हाट इज द यूनिवर्स, दोनों क्वेश्चन सेम ही है। तो इसको आप नोट डाउन कर लीजिए। यहाँ पे हमारा जो है चैप्टर नंबर 1 खत्म हो जाता है। इसके बाद जो है इसके ऑब्जेक्टिव टाइप मैंने शॉर्ट्स में जो है भेजे हुए हैं, उनको आप जो है पॉज करके आप देख सकते हैं। इस तरह से आपको नोट्स बना लेना है। यदि अच्छा लगा तो आपको कमेंट सेक्शन में लिखना है। यदि आपको इस तरह की नोट्स की ज़रूरत है तो आपको जो है ज़रूर आपको कमेंट सेक्शन में लिखना है, लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, अपने दोस्तों को आप शेयर करिए।